Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 16 November के लिए बेस्ट 5 Intraday Trading के Stocks की लिस्ट, जिनके अंदर आपको मैं बताऊंगा कि आपको एंट्री कहां पे करनी है, आपका टारगेट क्या होना चाहिए और आपका स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए। इसमें मैं ये मेरी रिसर्च के हिसाब से बताऊंगा, मैं सेबी रजिस्टर्ड एडवाइज़र नहीं हूं, तो आपको खुद से भी रिसर्च करनी है और फिर ही आपको किसी भी प्रकार का ट्रेड है वो प्लान करना है। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप जाकर के ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पे आपको सभी प्रकार की अपडेट मिलती है और साथ में आप हमसे वहाँ पे अपने ट्रेड के बारे में डिस्कस भी कर सकते हो, उसका जवाब आपको ज़रूर से ज़रूर मिलेगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं जो Intraday के Stocks हैं उनकी लिस्ट के ऊपर। तो सबसे पहला जो स्टॉक हमने चुना है वो है कोचिन शिपयार्ड। इसके अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे जो ये सपोर्ट एरिया था, इस सपोर्ट एरिया में यहाँ पे सपोर्ट लिया, ट्रेंड लाइन थी, उसका ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट के बाद में इसने बहुत अच्छे तरीके से एक रेंज बनाई है, इसको बोलते हैं ब्रेकआउट के बाद में कंसोलिडेशन। और यहाँ पे ऊपर के अंदर वापस ये चलना शुरू कर चुका है, तो डे हाई निकलता है इस ग्रीन कैंडल का, तो आपको इसके अंदर फिर से बाइंग करनी चाहिए, जो कि 1108 के ऊपर निकलेगा, तो आपको बाइंग करनी है। 1120 का पहला टारगेट और 1125 का दूसरा टारगेट। स्टॉप लॉस इसके अंदर आपको 1091 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हमारा फर्स्ट नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो सेकंड नंबर का स्टॉक है वो है ओबेरॉय रियल्टी। ओबेरॉय रियल्टी के अंदर भी आप देखोगे तो यहाँ पे थोड़ा चार्ट है वो स्लो लोड हो रहा है, लेकिन इसके अंदर भी आप देखोगे तो यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से इसने आज एक कंसोलिडेशन फेज था उसका अप साइड में ब्रेकआउट दिया है। लोगों का ये मानना होता है कि ये ब्रेकआउट दिया है, ठीक है, इसके अंदर आरएसआई डाइवर्जेंस दिखा रहा है, ठीक है, और यहाँ पे ये स्लोली स्लोली करके ऊपर जा रहा था। लोगों, लोग ये मान रहे हैं कि यहाँ से नीचे आना चाहिए, ठीक है, लेकिन मार्केट जस्ट अपोजिट करता है। इसके अंदर आप देखोगे कि ये वाला जो स्विंग है और ये वाला स्विंग है, ये नीचे नहीं काट पाया था इस पिछले वाले स्विंग को, ठीक है, और धीरे धीरे करके अपसाइड बना रहा था, ठीक है। होता है कि आएगा, ठीक है, अभी जरूरी नहीं है कि यह यहाँ से नीचे आए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आपको जो ग्रीन कैंडल दिख रही है ये काफ़ी अच्छी एक स्ट्रॉन्ग कैंडल है, इसके ऊपर निकलता है तो यहाँ पे इसके अंदर बाइंग साइड में और एक्टिवेशन होगी। तो आपको इसके अंदर क्या करना है, 1312 का जो लेवल है वो निकलता है तो आपको एंट्री कर लेनी चाहिए, और जो टारगेट है इसके अंदर 1325 का पहला टारगेट रखना है और 1335 का दूसरा टारगेट रखना है। स्टॉप लॉस इसके अंदर आपको 1305 के ऊपर लगा के रखना है। इसके बाद में जो थर्ड नंबर का स्टॉक है वो है एम्फेसिस। एम्फेसिस के अंदर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छे एक सपोर्ट एरिया के पास में था, सपोर्ट जोन है, ठीक है, ये सपोर्ट जोन है, और इस एरिया के अंदर इसने यहाँ पे डबल बॉटम क्रिएट कर दिया है और इसका एक्टिवेशन भी हो चुका है, तो यहाँ से अपसाइड बनने वाली है। नेक्स्ट जो टारगेट है ठीक है, वो नेक्स्ट टारगेट ये वाले जो स्विंग है ये वाले होने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको ये वाली जो कैंडल है ग्रीन कैंडल, इसका डे हाई निकलता है तो आपको इसके अंदर बाइंग कर लेनी चाहिए। जो बाइंग का लेवल है वो 2273 का होने वाला है और जो टारगेट है वो 2219 पहला टारगेट होगा और 2316 दूसरा टारगेट होने वाला है। स्टॉप लॉस इसके अंदर आपको 2260 के ऊपर लगा के रखना है। ये हमारा थर्ड नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो फोर्थ नंबर का स्टॉक है वो है सोना कॉम्स, जिसको sona blw के नाम से भी जाना जाता है। इसके अंदर भी आप देखोगे तो यहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीके से ये रेंज थी जो कि हायर एंड के अंदर था, ठीक है। उसके बाद में मार्केट के अंदर जो करेक्शन हुई, उस करेक्शन के अंदर जो छोटे मिड कैप और स्मॉल कैप कंपनियां हैं वो थोड़े ज़्यादा करेक्ट करते हैं, तो उनके चलते यहाँ पे करेक्शन भी अच्छा खासा हुआ। और इस वाले एरिया के अंदर जो सपोर्ट एरिया था उसमें इसने हैमर कैंडल बनाई थी यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ से जब चलना शुरू हुआ है तो यहाँ पे वापस जो ये वाला एरिया था, जो सपोर्ट एरिया था, उसको पार करके खड़ा हो चुका है और यहाँ पे अप साइड में ये जाने के लिए फिर से तैयार है। तो डे हाई निकलता है इस ग्रीन कैंडल का, तो आपको बाइंग कर लेनी चाहिए जो कि 593 पर निकलने वाला है, तो आपको बाइंग करना है। 599 का पहला टारगेट और 605 का दूसरा टारगेट होना चाहिए। स्टॉप लॉस इसके अंदर 585 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये फोर्थ नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो लास्ट और फिफ्थ नंबर का स्टॉक है वो है GNFC, ठीक है, गुजरात नर्मदा जिसका पूरा नाम है। और इसके अंदर भी आप देखोगे तो काफ़ी अच्छा ये चार्ट पैटर्न बना हुआ है। यहाँ पे आप देखोगे कि ये ऊपर गया, फिर इसने थोड़ा सा पुल बैक लिया और वापस अप साइड में जाने की पूरी तैयारी कर चुका है। हो सकता है कि यहाँ से नीचे आ जाए, लेकिन ये इस प्रकार से इसका बिहेवियर आप देखोगे कि यहाँ पे ऊपर जाता है, फिर थोड़ा सा पुल बैक लेता है, फिर ब्रेकआउट देता है। यहाँ पे भी आप देखोगे कि ब्रेकआउट दिया और यहाँ पे फिर से पुल बैक लेकर के ब्रेकआउट की पूरी तैयारी कर चुका है। यहाँ पे आप देखोगे कि इस ग्रीन कैंडल का डे हाई निकलता है तो आपको इसके अंदर एंट्री करनी है। 708 का पहला यहाँ पे एंट्री पॉइंट, एंट्री पॉइंट हो गया और 715 का यहाँ पे पहला टारगेट, 720 दूसरा टारगेट और स्टॉप लॉस इसके अंदर आपको 705 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये बेस्ट 5 Stocks की लिस्ट हो गई जिनके अंदर आपको यहाँ पे Intraday का ट्रेड है वो प्लान करना है। मैं एक रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगा, क्योंकि मैं आपके जो सवाल आते हैं अपने ग्रुप के ऊपर उनका टाइमली जवाब नहीं दे पा रहा हूँ। उनकी वजह यह है कि मैं घर पर आया हुआ हूँ और मैं वापस जाऊँगा तो आपको टाइमली जो भी सवाल आते हैं उनके रिप्लाई मिलने शुरू हो जाएंगे और जो भी आपकी क्वेरी है उनके रिजोल्यूशन मिलने शुरू हो जाएंगे। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.
चाय पी लीजिए।